Hello students, welcome back to our new lecture. Students, आज के इस लेक्चर में हम कुछ टर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं जो हम Coordination Compound जो हमारा ये चैप्टर है उसमें यूज़ करने वाले हैं। थोड़ी बहुत टर्म्स जो है वो मैंने ऑलरेडी आपको बता दी है, जैसे कि Coordination Compound मतलब कि कोऑर्डिनेशन एंटिटी, काउंटर आयन, ठीक है। तो ऐसी थोड़ी बहुत है, पाँच छः कुछ टर्म्स हैं जो हमें बहुत ही ज़्यादा Coordination Compound में हम यूज़ करने वाले हैं, उसके बारे में हम आज डिस्कशन करने वाले हैं। तो उसमें सबसे पहले जो मैं लेने वाला हूँ वो है लिगेंड। वो क्या है, तो हमारे पास फर्स्ट जो लेने वाला हूँ वो है हमारे पास क्या होगी, तो लिगेंड, ठीक है। इसके बारे में हम फर्स्ट बात करने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो लिगेंड हम किसे कहने वाले हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होगी, कैस कौन कौन से टाइप के लिगेंड्स होते हैं, उसका क्लासिफिकेशन क्या होगा, वो पूरा डिटेल में हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, मैंने आपको क-, कल जो करवाया था, लास्ट लेक्चर में जो करवाया था, उसमें एक एग्जांपल दिया था कि कोबाल्ट C L two N H three, यहाँ पे थे फोर, ओके, और यहाँ पे थे सी एल माइनस, कुछ इस तरीके से कुछ मैंने यहाँ पे एक Coordination Compound यहाँ पे मैंने बताया था। ओके स्टूडेंट्स, तो मैंने क्या बताया था कि ये जो होती है हमारी, वो होती है हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी, वो होती है हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती है, और ये जो हमारी होती है वो होती है हमारी काउंटर आयंस। ये जो हमारे होते हैं वो क्या होते हैं, तो काउंटर आयंस होते हैं। तो कोऑर्डिनेशन जो एंटिटी है हमारी यहाँ पे, उस कोऑर्डिनेशन एंटिटी में, ठीक है, मैंने जब, अ, कोऑर्डिनेशन एंटिटी मतलब कि सेकेंडरी वैलेंसी वाला पॉइंट पढ़ाया था, तब मैंने बताया था वहां पे कि जो, अ, लो, अ, हमारे लिगेंड्स होते हैं वो जितने नंबर ऑफ, जितने नंबर ऑफ, अ, लोन पे डोनेट करते हैं उतने नंबर ऑफ हमारी क्या होती है, सेकेंडरी वैलेंसी होती है। और हमारे जो ये सी एल और एन एच थ्री जो होते हैं वो हमारे सेकेंडरी वैलेंसी के साथ हमारे सेंट्रल मेटल एटम के साथ क्या हुए होते हैं, कनेक्ट हुए होते हैं। वो क्या होते हैं, हमारे कनेक्ट हुए होते हैं। तो यहाँ पे इस कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन एंटिटी में सेंट्रल मेटल एटम को छोड़ के जो यहाँ पे हमारे पास एटम्स या आयंस होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, लिगेंड्स कहते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास सी एल माइनस है और एक हमारे पास दूसरा है हमारे पास एन एच थ्री, ये दोनों हमारे क्या हो जाते हैं, लिगेंड्स हो जाते हैं। वो हमारे क्या होते जाते हैं, तो लिगेंड्स हो जाते हैं। ये हमारे पास आयंस के फॉर्म में है और ये हमारा एक न्यूट्रल, न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, ये दोनों हमारे इस केस के अंदर जब मैं बात करूँ तो C L and N H three हमारे क्या है, तो लिगेंड्स है, ठीक है। तो अगर मुझे लिगेंड की डेफिनेशन यहाँ पे लिखनी होती है तो मैं कैसे लिख सकता हूँ कि neutral molecule, neutral sorry Neutral molecule and ion, ions that, that bound to the central metal atom, neutral molecule and ion that bounds to the central metal atom in coordination, in coordination entity is called, is called ligand, is called ligand. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ये हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी है। इस कोऑर्डिनेशन एंटिटी में न्यूट्रल मॉलिक्यूल एंड आयन, मतलब कि ये, ये हमारा Cl हमारा है आयन, नेगेटिव आयन, और ये हमारा होता है न्यूट्रल मॉलिक्यूल, वो हमारे सेंट्रल मेटल एटम, मतलब कि यहाँ पे कोबाल्ट की बात हो रही है, कोबाल्ट के साथ जब बॉन्ड बनाता है तब बॉन्ड बनाते हैं उसको हम कहते हैं लिगेंड्स, मतलब कि जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल और आयन सेंट्रल मेटल एटम के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं हम उसको कहते हैं लिगेंड। कौन सा, तो ये कोऑर्डिनेशन एंटिटी में जो होता है उसके बारे में, मतलब कि इस केस में अगर मैं बात करूँ तो Cl और NH3 जो है हमारा क्या हो जाते हैं, ये हमारे क्या हो गई, क्या हो गए हैं तो लिगेंड हो गए हैं, वो हमारे हो जाते हैं लिगेंड्स। ओके, तो अब इसके स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ा बहुत हम डिस्कशन करते हैं। हमने ऑलरेडी डिस्कशन किया था कि जो कोबाल्ट होता है, कोबाल्ट जो होता है वो हमारे जो NH3 होते हैं, इस जो हमारी एंटिटी है उस एंटिटी सेकेंडरी वैलेंसी से कनेक्ट हुई होती है, और क्योंकि वो सेकेंडरी वैलेंसी से कनेक्ट हुई होती है तो वो हमें क्या देती है, हमारे Coordination Compound की ज्योमेट्री के बारे में थोड़ा बहुत हमें यहाँ पे सॉरी कोऑर्डिनेशन, अ, ज्योमेट्री के बारे में हम थोड़ा, थोड़ा बहुत बताने वाली है। तो इसका अगर स्ट्रक्चर अगर आपको याद हो तो कुछ इस तरीके से हमने देखा था। ओके, कुछ इस तरीके से हमने सॉरी इस तरीके से हमने ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर देखा, देखा था, जिसमें हमारे पास दो Cl ऐसे थे जो प्राइमरी वैलेंसी और सेकेंडरी वैलेंसी से भी कनेक्ट हुए होते हैं। यहाँ पे ये जो है हमारे क्या होते हैं, लिगेंड्स होते हैं। ये हमारे क्या होते हैं, लिगेंड्स होते हैं। ठीक है, ये हमारे क्या है तो लिगेंड्स। अब हम क्या बात करने वाले हैं कि हम यहाँ पे देख सकते हैं कि अमोनिया के केस में हमारे पास नाइट्रोजन एटम होता है और हमारे पास होता है हाइड्रोजन एटम होता है, दो एटम होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो लिगेंड है उसमें हम देख सकते हैं कि नाइट्रोजन ने क्या किया है, सेंट्रल मेटल एटम कोबाल्ट के साथ कोऑर्डिनेशन किया हुआ है। मतलब कि यहाँ पे जो ये बॉन्ड बना हुआ है वो कौन सा बॉन्ड है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाया हुआ है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड यहाँ पे बनाया हुआ है। कौन सा बॉन्ड है तो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड, मतलब कि लिगेंड यहाँ पे ये जो लिगेंड्स है एन एच थ्री जो है, इसने यहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम के साथ जो बनाया हुआ बॉन्ड है वो क्या है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड, जिसको हम कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ इस तरीके से हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। कोऑर्डिनेशन बॉन्ड आपको पता होना चाहिए कि कोई दो, दो एटम हो, दो मॉलिक्यूल होते हैं, उसमें से कोई एक ही मॉलिक्यूल अपने पूरे लोन पे या नेगेटिव उसके पास जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो डोनेट करता है। तो हम यहाँ पे क्या देख सकते हैं कि जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन है उसके पास ये होती है लोन पे। ये लोन पे किसको डोनेट की थी, यहाँ पे जो हमारे पास सेंट्रल मेटल एटम होता है उसको उसने क्या किया था, लोन पे उसका डोनेट कर दिया था। क्या बताया कि लिगेंड जो है उसके पास दो एटम है, हमारे पास जो एन एच थ्री लिगेंड है उसके पास दो एटम है, nitrogen atom and hydrogen atom, जिसमें से नाइट्रोजन ने उसके लोन पेयर को सेंट्रल मेटल एटम को डोनेट कर दिया है। तो इसी वजह से जो हमारा नाइट्रोजन एटम हो जाता है वो उस लिगेंड का डोनर एटम कहलाता है। डोनर एटम हम उसको कहने वाले हैं। क्या बताया वापिस से सुनो कि जो हमारे लिगेंड्स होते हैं वो सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हैं। कोऑर्डिनेट बॉन्ड का मतलब होता है कि या लोन पे या नेगेटिव चार्ज को वो क्या कर देते हैं, सेंट्रल मेटल एटम को डोनेट कर देते हैं। सेंट्रल मेटल एटम को वो क्या करते हैं तो डोनेट करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा लिगेंड है उसमें हमारे पास दो हमारे पास एटम होते हैं, nitrogen atom and hydrogen atom. उसमें से हाइड्रोजन के पास होते हैं लोन पेयर, और इस लोन पेयर को हाइड्रोजन ने, सॉरी नाइट्रोजन ने सेंट्रल मेटल एटम को क्या कर दिया था, डोनेट कर दिया था। क्योंकि उसने उसकी लोन पेयर डोनेट की होती है, उसी वजह से लिगेंड में, ठीक है, लिगेंड में जो ये एटम होता है वो हो जाता है डोनर एटम। वो क्या हो जाता है, डोनर एटम। और डोनर एटम के पास ऑलवेज पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होनी चाहिए, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होनी चाहिए। किसके लिए, for the donation. Donor atom जो भी होगा उसके पास क्या होनी चाहिए, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए जो वो डोनेट कर सके। तो यहाँ पे आपको लिगेंड के बारे में थोड़ा बहुत पता चल गया होगा कि लिगेंड जो होते हैं वो हमारे पास, हमारे पास ये जो कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती है उसमें जितने मॉलिक्यूल या आयंस कनेक्ट हुए होते हैं कोऑर्डिनेशन बॉन्ड से सेंट्रल मेटल एटम के साथ, उसको हम लिगेंड कहते हैं। और जो लिगेंड ने सेंट्रल मेटल एटम के साथ फॉर्मेशन किया होता है, बॉन्ड का फॉर्मेशन किया होता है, उसको हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड कहते हैं। और कोऑर्डिनेशन बॉन्ड में हमारे पास जो लिगेंड होते हैं उसमें हमारे पास जो एटम होते हैं उसमें से जिस किसी भी एटम ने, जिस किसी भी एटम ने लोन पे डोनेट किए होते हैं किसको, सेंट्रल मेटल एटम को, उस एटम को हम डोनर एटम कहते हैं, उस एटम को हम डोनर एटम कहते हैं। और इस डोनर एटम के पास क्या होना चाहिए, तो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए किसके लिए, for the donation, for the donation हमारे पास क्या होना चाहिए, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। तो यहाँ पे आपको लिगेंड के बारे में थोड़ा बहुत आपको पता चल गया होगा, I hope. Okay students, okay. तो अब नेक्स्ट बात करने वाले हैं कि डोनर एटम के बेस पे हमने क्या किया है, लिगेंड्स का क्लासिफिकेशन किया है। क्या, depending, depending on the number of donor atom, donor atom ligands, ligands may be classify as, ठीक है। Number of donor atom, number of donor atom आपके लिगेंड में कितने हैं उसके बेस पे हमने क्या किया है, क्लासिफिकेशन किया है। उसके बेस पे हमने क्लासिफिकेशन किया है। उसमें फर्स्ट होता है यूनी, या उसको हम मोनोडेंटेड भी कह सकते हैं, उसको हम मोनोडेंटेड भी हम कह सकते हैं, जिसमें हमारे पास सिर्फ ओनली वन डोनर एटम होता है। कितने डोनर एटम होते हैं, ओनली वन डोनर एटम होते हैं। उसी तरीके से हमारे पास डाई, या उसको मैं बाई डेंटेड भी कह सकता हूँ, उसको मैं बाई डेंटेड भी मैं यहाँ पे कह सकता हूँ, जिसमें हमारे पास टू डोनर एटम होते हैं, टू डोनर एटम हमारे पास यहाँ पे होते हैं। थर्ड हमारे पास टर्शरी या ट्राइडेंटेड, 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 इस केस में हमारे पास थ्री डोनर एटम होने वाले हैं। कितने, थ्री डोनर एटम होने वाले हैं। और फोर्थ आप बोल सकते हो टेट्रा, टेट्रा डेंटेड, टेट्रा डेंटेड, तो मतलब कि यहाँ पे हो जाने वाले हैं फोर डोनर एटम। यहाँ पे क्या हो जाने वाले हैं, फोर डोनर एटम यहाँ पे हो जाने वाले हैं। मैंने क्या बताया कि अगर मोनोडेंटेड होगा तो यहाँ पे सिर्फ एक ही डोनर एटम होने वाला है। अगर बाई डेंटेड या बाई डेंटेड बोले या डाई डेंटेड में बोलूँ तो उसके पास क्या होने, इस तरीके के लिगेंड के पास क्या होने वाले हैं, टू डोनर एटम होने वाले हैं। अगर ट्राइडेंटेड है, अगर ट्राइडेंटेड लिगेंड है तो उसके पास थ्री डोनर एटम होने वाले हैं, और टेट्राडेंटेड है तो उसके पास फोर डोनर एटम होने वाले हैं। उसके पास कितने, अ, <clears throat> डोनर एटम होने वाले हैं, तो फोर, ठीक है। और एक चीज कि ऐसे एक डोनर एटम मतलब कि दो या दो से ज्यादा डोनर एटम होते हैं उसको हम कहते हैं पॉलीडेंटेड। उसको हम क्या कहते हैं, पॉलीडेंटेड, उसको हम कहते हैं पॉलीडेंटेड, या उसको हम मल्टी डेंटेड, डेंटेड, मल्टी डेंटेड, अ, लिगेंड्स भी हम कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, मल्टी डेंटेड लिगेंड्स भी हम इसे कहते हैं। क्या बताया कि अगर एक डोनर एटम हो उस, उसको हम कहते हैं मोनोडेंटेड, बाय हो तो दो डोनर एटम, ट्राई हो तो तीन डोनर एटम, और टेट्राडेंटेड हो तो फोर डोनर एटम। लेकिन जब हमारे पास दो या दो से ज्यादा डोनर एटम होते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं दो तीन फोर है, तो उसको हम पॉलीडेंटेड और मल्टीडेंटेड लिगेंड कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, पॉलीडेंटेड या मल्टीडेंटेड लिगेंड हम उसको कहते हैं। तो आपको यहाँ पे लिगेंड के बारे में पता चल गया होगा। लिगेंड हम किसे कहते हैं, तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल एंड आयन जो सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड करके क्या हुआ, बॉन्ड का फॉर्मेशन किया होता है, उसको हम लिगेंड कहते हैं। लिगेंड जो होते हैं वो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड फॉर्मेशन करते हैं सेंट्रल मेटल एटम के साथ। हम, हमें अगर सिंपल से बताना है कि यहाँ पे इस, इस Coordination Compound में लिगेंड कितने हैं, तो ये जो कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती है उसमें यहाँ पे जो भी मॉलिक्यूल होते हैं, ठीक है, यहाँ पे जितने भी मॉलिक्यूल होते हैं उतने ही हमारे लिगेंड्स हो जाते हैं, उतने हमारे क्या हो जाते हैं, लिगेंड्स हो जाते हैं। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद मैंने बताया कि कोऑर्डिनेशन बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए क्या किया हो, क्या किया होता है कि इलेक्ट, एक्स्ट्रा जो इलेक्ट्रॉन होते हैं या लोन पेयर जो होते हैं एटम के पास, वो उसको डोनेट करने होते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एन एच थ्री है, एन एच थ्री में हमारे पास नाइट्रोजन एटम है, हाइड्रोजन एटम दोनों ही है। तो हाइड्रोजन नाइट्रोजन जो एटम है वो उसकी लोन पे सेंट्रल मेटल एटम को डोनेट करता है, तो उसी वजह से इस लिगेंड के अंदर जो नाइट्रोजन एटम होता है उसको हम डोनर एटम कहते हैं। और उस डोनर एटम, कितने हमारे पास डोनर एटम होते हैं लिगेंड्स में, सॉरी हमारे पास जो मॉलिक्यूल है, ठीक है, हमारे पास जो सॉरी मॉलिक्यूल नहीं, हमारे पास जो ये लिगेंड है उसमें नंबर ऑफ डोनर एटम कितने हैं उसको बेस बना के हमने क्या किया है कि लिगेंड का क्लासिफिकेशन यहाँ पे किया होता है। तो अगर लिगेंड एक ऐसा लिगेंड है जिसमें सिर्फ एक ही, एक ही डोनर एटम हो, उस लिगेंड को हम मोनोडेंटेड लिगेंड कहने वाले हैं। और अगर हमारे पास जो लिगेंड है उसमें दो डोनर एटम है तो हम उसको बाइडेंटेड, तीन है तो ट्राइडेंटेड और फोर है तो टेट्राडेंटेड। और दो या दो से ज्यादा डोनर एटम होते हैं उसको हम पॉलीडेंटेड और मल्टीडेंटेड लिगेंड भी हम कह सकते हैं। ओके, तो स्टूडेंट नेक्स्ट जो हम बात करने वाले हैं वो है हमारा मोनोडेंटेड लिगेंड। वो क्या है तो हमारा मोनोडेंटेड लिगेंड, मोनोडेंटेड लिगेंड के बारे में हम याद बात यहाँ पे बात करने वाले हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो सबसे पहला पॉइंट जो मैंने आपको बताया था क्या था कि यहाँ पे डोनर एटम कितने हो गए, यहाँ पे डोनर एटम कितने होते हैं, वन डोनर एटम होते हैं। डोनर एटम कितने होते हैं तो वन डोनर एटम होते हैं। उसका एग्जांपल अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो C L minus, O H minus, B R minus, H two O, N H three, ये सब किसके एग्जाम्पल है, मोनोडेंटेड लिगेंड के। ये सब किसके एग्जाम्पल है, मोनोडेंटेड लिगेंड के। यहाँ पे आपको पता होना चाहिए डोनर एटम सिर्फ एक ही होता है। ठीक है, डोनर एटम जो होता है वो एक ही होता है। इसकी वजह से यहाँ पे जो लोन पेयर डोनेट करने वाला होता है, मोनोडेंटेड लिगेंड जो लोन पेयर डोनेट करता है, ठीक है, लोन पेयर जो डोनेट करेगा वो कितनी होती है, वन। या आप ऐसे भी बोल सकते हो pair of electron, pair of electron जो डोनेट करता है वो कितना होगा, वन। मतलब कि यहाँ पे आपको क्या पता चला कि क्योंकि मोनोडेंटेट जो लिगेंड है उसमें डोनर एटम सिर्फ कितने होते हैं, एक होता है। डोनर एटम कितना होता है यहाँ पे, सिर्फ सौ सिर्फ एक होता है। उसके एग्जाम्पल क्या है, तो C L minus, O H minus, B I minus, H two और एन एच थ्री। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डोनर एटम सिर्फ एक ही होता है तो सिर्फ एक डोनर एटम जो होता है सिर्फ एक ही पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। एक डोनर एटम जो होगा, आपके पास लिगेंड है उसमें डोनर एटम सिर्फ एक है, तो वो एक डोनर एटम जो है, वन डोनर जो एटम है वो सिर्फ एक ही पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है। सिर्फ एक ही पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन वो डोनेट कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास मोनोडेंटेड लिगेंड होते हैं तो उसमें डोनर एटम हो जाता है कितना, तो वन। ओके, सेकंड हम बात करने वाले हैं, सेकंड हम बात करने वाले हैं बाइडेंटेड लिगेंड। थोड़ा डिटेल में इसके बारे में बात करने वाले हैं। Bidentate ligand, bidentate ligand, bidentate ligand में आपको पता होता है कि कितने डोनर एटम होते हैं, तो टू डोनर एटम होते हैं। कितने डोनर एटम होते हैं आपके पास, टू डोनर एटम आपके पास यहाँ पे होते हैं। ठीक है, इसके एग्जाम्पल के बारे में अगर मैं बात करूं तो oxalate ion C two O four minus two, second होगा ethylene diamine, ethylene diamine, ethylene diamine जिसको मैं शॉर्ट में ई एन से मैं रिप्रेजेंट करने वाला हूं। उसके बाद D M G, D M G जिसका फुल नाम होता है dimethyl, dimethyl glyoxime, glyoxime, dimethyl glyoxime और बाईपिरिडिन, बाईपिरिडिन, बाईपिरिडिन जिसको मैं शॉर्ट में B I, B I P Y से मैं रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्या है हमारे, ये क्या मैंने एग्जांपल बताया है किसके, बाइडेंटेड लिगेंड के। बहुत सारे होते हैं, इसमें से कुछ ही मैंने बताया हुआ है। यहाँ पे क्या बताया, बाइडेंटेड जो लिगेंड होते हैं वो क्या होते हैं, तो टू डोनर एटम होते हैं उसमें। एग्जांपल के तौर पे ऑक्सलेट आयन, इथिलीन डायमाइन जिसको मैं ई एन से रिप्रेजेंट करूंगा, डाइमिथाइल ग्लायोक्साइम जिसको मैं डी एम सी से, डी एम जी से रिप्रेजेंट करने वाला हूँ, बाईपाइरिडीन, बाईपिरिडीन जिसको मैं बी आई पी वाई से रिप्रेजेंट करने वाला हूँ, बी आई पी वाई से उसको मैं रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। इसके अंदर मैं थोड़ा और डिटेल में बात, बात करने वाला हूँ क्योंकि इसका यूज हम पीछे करने वाले हैं, तो देखते हैं आगे क्या है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऑक्सलेट आयन के बारे में थोड़ा और डिटेल में डिस्कशन करूंगा। यहाँ पे C two O four minus two जिसको हम कहते हैं ऑक्सलेट आयन, जिसको हम कहते हैं ऑक्सलेट आयन, जिसको मैं ओ एक्स से रिप्रेजेंट करने वाला हूँ, जिसको मैं ओ एक्स से रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। ओके स्टूडेंट्स, इसका अगर फॉर्मेशन आपको नहीं पता हो तो आपको बता दूं, C carbon double bond O double bond O, O minus O minus O minus. तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है ये ऑक्सीजन और ये जो ऑक्सीजन है ये हमारे क्या हो जाता है, डोनर एटम हो जाते हैं, ये डोनर एटम हो जाते हैं, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि क्योंकि हमारे पास देखो एक तो ये लेफ्ट हैंड वाली साइड है और ये राइट हैंड वाली साइड है। अगर मैं यहाँ से बात करूँ तो ये पेन की इस साइड जो है वो लेफ्ट हैंड साइड है और इसके ये राइट हैंड साइड पे है। तो जो ये डोनर एटम जिस साइड पे होते हैं उसको हम कहते हैं डोनर साइड, उसको हम कहते हैं डोनर साइड कहते हैं, क्योंकि ये राइट हैंड साइड है तो हमारे पास यहाँ पे डोनर साइड कहाँ पे आ गई, राइट हैंड साइड। हम यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने बताया था बाइडेंटेट लिगेंड जो होते हैं उसमें डोनर एटम कितने होते हैं, दो होते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे दो ऑक्सीजन है हैज अ डोनर एटम। क्या है हमारे पास, ये क्या है, डोनर एटम, कितने, दो ऑक्सीजन होते हैं हैज अ डोनर एटम। ये क्या करते हैं यहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम के साथ यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। को क्या किया हुआ है तो सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन किया हुआ है किसने, ये हमारे दो डोनर एटम ने। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ रिंग जैसा फॉर्मेशन हुआ हमें देख रहा है, वन टू थ्री फाइव सिक्स। यहाँ पे हमें फाइव मेंबर रिंग मिलती है, यहाँ पे फाइव मेंबर रिंग मिलती है जो क्या होती है, स्टेबल होती है। ये स्टेबल रिंग होती है, क्या होती है, स्टेबल रिंग होती है। अगर आपको रिंग की स्टेबिलिटी का ऑर्डर नहीं बता दूं तो बता दूं, सिक्स मेंबर रिंग जब सबसे ज्यादा, उसके बाद सेवन और उसके बाद फाइव मेंबर रिंग सबसे ज्यादा स्टेबल होती है। ये क्या है हमारा stability order of, order of stability of ring, order of stability of ring होती है। ये क्या होती है, तो order of stability of ring होती है। हम यहाँ पे क्या देख सकते हैं कि जो ये यहाँ पे रिंग फॉर्मेशन होती है, यहाँ पे जो ये रिंग फॉर्मेशन हुआ है उसको हम चिलेट रिंग कहते हैं। उसको हम क्या, हम क्या कहते हैं, चिलेट रिंग। उसको मैं क्या कहने वाला हूँ, तो उसको मैं कहने वाला हूँ चिलेट रिंग। यहाँ पे स्पेलिंग थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया, देख लेना। चिलेट रिंग हम उसे कहते हैं। और जिस किसी भी लिगेंड ने हमारा जो ये, हमारा जो ये C two O four minus oxalate ion जो है वो हमारा है लिगेंड, उस लिगेंड ने चिलेट रिंग का फॉर्मेशन किया हुआ है। इसी वजह से इस लिगेंड को मैं क्या कहने वाला हूँ, चिलेटिंग लिगेंड। उसको मैं क्या कहने वाला हूँ, तो चिलेटिंग लिगेंड, चिलेटिंग लिगेंड मैं कहने वाला हूँ। उसको मैं क्या कहूँगा, तो चिलेटिंग लिगेंड मैं इसको कहने वाला हूँ, ठीक है। तो क्या हो गया, मैंने क्या बताया कि C two O four minus two oxalate ion को हम ओ एक्स कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करने वाले हैं।
जो जिसके पास डोनर एटम दो होने की वजह से उसको मैं बाइडेंटेट कहता हूँ, ठीक है। यहाँ पे दो ऑक्सीजन है जो हमारे as a donor atom work करने वाले हैं, जो सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। और क्योंकि फाइव मेंबर रिंग बन जाती है तो इस रिंग को मैं चिलेट रिंग कहता हूँ, उसको मैं चिलेट रिंग कहता हूँ। और जो लिगेंड, जो लिगेंड मतलब कि हमारा ऑक्सलेट आयन जो हमारा बाइडेंटेड लिगेंड है, उसने क्योंकि चिलेट रिंग का फॉर्मेशन किया होता है, उसको मैं कहने वाला हूँ चिलेटिंग लिगेंड। उसको मैं क्या कहता हूँ, चिलेटिंग लिगेंड मैं उसको कहने वाला हूँ, ठीक है स्टूडेंट्स। तो I hope आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट जो मैं बात करने वाला हूँ वो हमारा second example ethylene diamine, ethylene diamine, ethylene diamine, ethylene diamine जिसको मैं शॉर्ट में ई एन से रिप्रेजेंट करने वाला हूँ, जिसको मैं शॉर्ट में ई एन से रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। ओके स्टूडेंट्स, तो इथिलीन डायमाइन मतलब कि हमें पता है इथिलीन मतलब कि दो कार्बन होने वाला है, इथिलीन को कुछ इस तरीके से, और डायमाइन मतलब एन एच टू और यहाँ पे एन एच टू। तो यहाँ पे नाइट्रोजन के पास डोनर एटम होते हैं, वो क्या करने वाला है, हमारे पास जो सेंट्रल मेटल एटम होता है उसके साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना देगा, उसके साथ क्या बना देगा, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड ये बनाने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे डोनर एटम कौन हो गई, हमारे पास जो यहाँ पे डोनर एटम है वो कौन है, तो ये नाइट्रोजन और ये नाइट्रोजन, ये हमारे क्या है, डोनर एटम है, ये हमारे क्या है, तो डोनर एटम है। यहाँ पे डोनर एटम कौन है, तो दो नाइट्रोजन जो है वो हमारे डोनर एटम है। उसने क्या किया हुआ है, सेंट्रल मेटल एटम के साइड फाइव मेंबर रिंग का फॉर्मेशन किया हुआ है, जिसकी वजह से ये जो हमारा रिंग हो जाती है, हमारी जो रिंग हो जाती है उसको मैं चिलेट रिंग कहने वाला हूँ। और जो ये, ये लिगैंड है, लिगैंड है इथिलीन डायमाइन, उसको मैं चिलेटिंग, चिलेटिंग लिगैंड में कहने वाला हूँ, चिलेटिंग लिगैंड मैं यहाँ पे इसको कहने वाला हूँ। तो अगर मुझे चिलेटिंग लिगैंड की डेफिनेशन बतानी है तो मैं क्या बताऊंगा कि <clears throat> when, when two or more than two donor atom coordinate, coordinate with central metal atom, then that ligand is called, is called chelating Ligand, chelating ligand. ये मैंने क्या लिखा है कि अगर, अगर हमारे पास जो लिगेंड है, हमारे पास जो लिगेंड है उसमें दो या दो से ज्यादा क्या हो, दो या दो से ज्यादा हमारे पास क्या हो, डोनर एटम होता है और वो सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेट करता है, तो उस लिगेंड को, उस लिगेंड को मैं को चिलेटिंग लिगेंड में उसको कहने वाला हूँ। उसको मैं क्या कहने वाला हूँ, चिलेटिंग लिगेंड। आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे इस केस में मैंने ऑक्सलेट आयन को चिलेटिंग लिगेंड बता दिया था। क्यों? क्योंकि उसके पास क्या थे, दो डोनर एटम थे। यहाँ पे डेफिनेशन में मैंने वही लिखा है, दो या दो से ज्यादा डोनर एटम होते हैं उस लिगेंड को हम चिलेटिंग लिगेंड कहने वाले हैं। यहाँ पे भी हम देख सकते हैं हमारे पास डोनर एटम कितने हैं, दो है, तो उसके हमने किया, इसीलिए हमने इथिलीन डायमाइन को क्या बता दिया, चिलेटिंग लिगेंड बता दिया है। इसीलिए मैंने उसको क्या बता दिया है, तो चिलेटिंग लिगेंड मैंने यहाँ पे बता दिया है। I hope आपको समझ आया होगा चिलेटिंग लिगेंड के बारे में। थर्ड, थर्ड हम बात करने वाले हैं डीएमजी, डीएमजी डाईमिथाइल ग्लायोक्साइम मैंने बताया था, डाईमिथाइल ग्लायोक्साइम, डाईमिथाइल ग्लायोक्साइम, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे इसका अगर मैं स्ट्रक्चर बताना चाहूँ आपको, डाईमिथाइल ग्लायोक्साइम तो सिंपल है। ऑक्साइम का मतलब होता है सी डबल बॉन्ड एन होता है, सी डबल बॉन्ड एन कुछ इस तरीके से बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। उसके बाद डाईमिथाइल मतलब कि यहाँ पे लिख दो सी एच थ्री, यहाँ पे लिखो सी एच थ्री और यहाँ पे आ जाएगा ओ एच और यहाँ पे आ जाएगा ओ एच। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा डाईमिथाइल ग्लायोक्साइम, ये क्या है हमारा डाईमिथाइल ग्लायोक्साइम। एक्चुअली हमारा जो, अ, लिगेंड है, बाइडेंटेट लिगेंड होता है, ये, ये नहीं होता, इसमें से जब एक एच मैं निकाल देता हूं तब जाके हमें कुछ इस तरीके से मिलता है, C double bond N O H C H three double bond N O minus. तो जो यहाँ पे जो ये मुझे मिला है डाईमिथाइल, डाईमिथाइल ग्लायोक्सिमेट, डाईमिथाइल ग्लायोक्सिमेट जो मुझे यहाँ पे मिला है, ये है हमारा लिगेंड। ये हमारा क्या है, लिगेंड। जो भी फॉर्मेशन होगा, जो भी कोऑर्डिनेशन होने वाला है वो इसके साथ होने वाला है। जो भी कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन होने वाला है वो किसके साथ होने वाला है, तो इसके साथ होने वाला है। ओके, जब इसको डाईमिथाइल डीएमजी को मैं निकल के साथ रिएक्ट करवा देता हूं, मतलब कि निकल के साथ उसकी रिएक्शन होगी, तो हमें ब्लड रेड कलर के पीपीटीएस मिलने वाले हैं, ब्लड रेड कलर के पीपीटीएस मिलने वाले हैं। और वो क्यों मिलते हैं, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है। यहाँ पे कुछ इस तरीके से C H three C N O H C double one N O minus C H three, ये हमारा हो गया वन पहला मॉलिक्यूल। अब मैं यहाँ पे दूसरा मॉलिक्यूल यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, सॉरी यहाँ पे यहाँ पे ओ OH हो गया, मैंने थोड़ा इसको उल्टा दिया है, यहाँ पे हो गया ओ माइनस, और यहाँ पे हमारे पास ये N है, ये C है, ये N है, ये C है, यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे C H three. Okay student, तो यहाँ पे क्या होगा, ये O माइनस जो है और इस H के बीच में क्या होने वाली है, H बॉन्डिंग, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी, और इन दोनों के बीच में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी। और लिथियम के साथ हम रिएक्शन करवाते हैं तो हमको क्या मिलेगा, इसके पास लोन पे होती है, इसके पास भी लोन पे होती है, इसके पास और इसके पास भी लोन पे होती है। तो जो भी, जो भी कोऑर्डिनेशन का बॉन्ड का फॉर्मेशन होने वाला है वो इस ऑक्सीजन के साथ नहीं होने वाला, ये याद रखना। यहाँ पे डोनर एटम ऑक्सीजन नहीं होता डीएमजी में, डोनर एटम होता है नाइट्रोजन। डोनर एटम कौन होता है, तो कौन होने वाला है, तो नाइट्रोजन होता है। और जैसे ही ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे one two three five four और one two three four five, मतलब कि यहाँ पे फाइव रिंग का फॉर्मेशन, यहाँ पे भी फाइव रिंग का फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया। और यहाँ पे अगर आप गिनते हो तो एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स मेंबर रिंग का यहाँ पे फॉर्मेशन हो जाता है। और ये जो फाइव मेंबर और सिक्स मेंबर रिंग होती है वो क्या होती है, तो स्टेबल होती है। क्या होती है, तो स्टेबल होती है। फाइव और सिक्स और सेवन मेंबर रिंग जो होती है वो क्या होती है, स्टेबल हो जाती है। तो इसी वजह से, एक तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से, और यहाँ पे क्योंकि चिलेट रिंग का फॉर्मेशन हुआ, मतलब कि यहाँ पे क्या हो गया, चिलेशन हो गया, मतलब कि यहाँ पे चिलेटिंग प्रोसेस हो गई, जिसकी वजह से ये जो हो जाता है वो क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है। और स्टेबल होने की वजह से हमें जब डीएमजी के लिथियम के साथ रिएक्शन करवाओगे तो ब्लड रेड कलर की पीपीटीएस हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। कौन से, तो ब्लड रेड कलर के पीपीटीएस हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। ओके स्टूडेंट्स, तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। स्टूडेंट्स यहाँ पे एक और चीज देखने वाली है, मैं बता देता हूँ। इथिलीन डायमाइन में दोनों ही दोनों एटम जो थे वो सेम थे। यहाँ पे दोनों ही नाइट्रोजन एटम थे, यहाँ पे दोनों ही ऑक्सीजन है, और यहाँ पे जो जितने भी थे फोर डोनर एटम है, दोनों के दोनों क्या, सभी के सभी क्या है, फोर के फोर नाइट्रोजन एटम है। ठीक है स्टूडेंट, ओके नेक्स्ट जो बात करने वाले हैं वो हमारा ये थर्ड या फोर्थ जो भी है, ठीक है, बाई पिरिडिन, बाई पिरिडिन, ठीक है स्टूडेंट्स, जिसको मैं बी आई पी वाई से रिप्रेजेंट में उसको करने वाला हूं, जिसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है। ओके, तो यहाँ पे ये लोन पे, यहाँ पे ये लोन पे, ये हमारे सेंट्रल मेटल एटम के साथ चिलेशन करने वाले हैं। यहाँ पे रिंग का फॉर्मेशन हो गया, यहाँ पे ये one two three four five, five member ring का फॉर्मेशन हो गया, जिसकी वजह से वो स्टेबल हो गया। यहाँ पे भी आप देख सकते हो डोनर एटम कौन है, नाइट्रोजन है हमारे पास। डोनर एटम ये कौन है, तो दो नाइट्रोजन है, ठीक है। दोनों ही एटम क्या है तो नाइट्रोजन होता है, ठीक है। इस केस में भी हमारे पास दोनों एटम, दोनों एटम जो थे वो क्या थे, नाइट्रोजन थे। उसके बाद जो सेकंड जो हमारा <clears throat> बाइडेंटेट लिगैंड होना है वो है ग्ला, ग्लाई, ग्लाइसिनेट आयन, ग्लाइसिनेट आयन, जिसका structure C H two C double O minus और यहाँ पे N H two, N H two. यहाँ पे जो सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन होने वाला है उसमें डोनर एटम आप इस बार देख सकते हो। डोनर एटम क्या है हमारे पास इस केस में, सॉरी यहाँ पे ऑक्सीजन डोनेट करने वाला है, ऑक्सीजन डोनेट करेगा। तो यहाँ पे डोनर एटम है ऑक्सीजन और यहाँ पे है नाइट्रोजन, ठीक है, ऑक्सीजन और यहाँ पे है नाइट्रोजन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि डोनर एटम जब हमारे पास बाइडेंटेट लिगेंड में जब डोनर एटम डिफरेंट होते हैं तो उस टाइप के लिगेंड को हम अनसिमेट्रिकल लिगेंड कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, अनसिमेट्रिकल लिगेंड भी कहते हैं, ठीक है। और अगर सिमेट्रिकल लिगेंड की बात करें तो सिर्फ वन टाइप के क्या हो, लिगेंड्स हो, वन टाइप्स के क्या हो हमारे पास, वन टाइप के डोनर एटम हो, सॉरी वन टाइप के क्या हो हमारे पास, डोनर एटम हो, डोनर एटम हो, उसको हम सिमेट्रिकल लिगेंड कहने वाले हैं, उसको हम सिमेट्रिकल लिगेंड कहने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपका, ये जो मैंने बताया था कि जब हमारे पास इथिलीन डायमाइन था तब हमारे पास नाइट्रोजन के दो एटम थे, हमारे पास ग्लाइऑक्साइम था तब दो ऑक्सीजन एटम थे, ठीक है। उसके बाद हमने डीएमजी देखा तो उसमें भी नाइट्रोजन ही थे, बाईपीरिडीन में सिर्फ और सिर्फ नाइट्रोजन थे, सभी सिर्फ ग्लायोक्सिनेट जो था उसमें हमारे पास एक में ऑक्सीजन था और एक नाइट्रोजन था, दो दोनों एटम तो थे, दोनों के दोनों ही डोनर एटम ही थे, पर एक था डिफरेंट टाइप के दोनों एटम थे, मतलब कि एक ऑक्सीजन और एक नाइट्रोजन। जब हमें क्या सिर्फ एक टाइप के डोनर एटम ना मिलके एक से ज्यादा टाइप के डोनर एटम मिलते हैं तो उस टाइप के लिगेंड को हम अनसिमेट्रिकल लिगेंड कहते हैं, और जिसमें सिर्फ एक ही टाइप के डोनर एटम हो उसको हम सिमेट्रिकल लिगेंड कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, सिमेट्रिकल लिगेंड हम उसको कहते हैं। स्टूडेंट्स यहाँ पे एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो बाई डेंटेड लिगेंड है, बाइडेंटेड लिगेंड जो थे, इस बाइडेंटेड लिगेंड में हमारे पास टू डोनर एटम होते हैं, कितने, टू डोनर एटम होते हैं, और एट अ टाइम मतलब किसी पर्टिकुलर एक टाइम पे दोनों ही डोनर एटम क्या करने वाले हैं, हमें पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाले हैं। At a time both donor atom donate pair of electron, ठीक है। तो दोनों एक साथ डोनेट करने वाले हैं, ऐसा नहीं होगा कि दोनों में से पहले कोई एक करेगा उसके बाद दूसरा करेगा, मतलब कि दोनों ही एक साथ क्या करने वाले हैं हमारे पास पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाले हैं। यह मैंने क्यों बताया है कि इसके बाद मैं आपको अभी यहाँ पे डिस्कशन करने वाला हूँ एम्बीडेंटेट, एम्बीडेंटेट लिगेंड, एम्बीडेंटेट लिगेंड, ठीक है। अगर एम्बीडेंटेट की मैं डेफिनेशन बताऊं तो एम्बीडेंटेट लिगेंड में भी हमारे पास होते हैं टू डोनर एटम होते हैं। क्या होता है हमारे पास, टू डोनर एटम होते हैं, लेकिन ये जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप के होते हैं। वो क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप के होते हैं, लेकिन डिफरेंट टाइप के होते हैं, लेकिन at a time, at a time donates only one, ठीक है। एट अ टाइम सिर्फ एक ही डोनेट करने वाला है। मैंने क्या बताया कि एम्बीडेंटेट लिगेंड की अगर डेफिनेशन बताऊं तो उसमें टू टाइप्स के डोनर एटम होते हैं, टू टाइप्स के डिफरेंट, टू डिफरेंट टाइप के डोनर एटम होता है, टू डिफरेंट टाइप के डोनर एटम होते हैं जो एट अ टाइम डोनेट करेंगे, सिर्फ उसमें से एक ही डोनेट करने वाला है, उसमें से सिर्फ एक ही डोनेट करने वाला है। जबकि बाइडेंटेट में भी हमारे पास डोनर एटम दो थे, ठीक है, वो सेम टाइप के भी हो सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के भी हो सकते हैं। अगर सेम टाइप के हो गए तो हम उसको सिमेट्रिकल लिगेंड कहते हैं, ठीक है, और अगर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं तो उसको हम अनसिमेट्रिकल लिगेंड कहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो ये दो डोनर एटम थे बाइडेंटेट लिगेंड में, वो एट अ टाइम दोनों ही इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने वाले हैं, दोनों ही इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेंगे। जबकि एम्बीडेंटेट में होता है कि टू डिफरेंट टाइप के डोनर एटम होते हैं और किसी भी पर्टिकुलर एक समय पे सिर्फ एक ही डोनर एटम आपको इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, मतलब कि आपके पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला है, ठीक है। इसके अगर एग्जाम्पल मैं बता दूं, N O two minus C N minus और होता है हमारे पास एस सी एन माइनस। ये आपके क्या है, ये आपके क्या है तो एम्बीडेंटेट लिगेंड के लिगेंड्स के एग्जाम्पल है। ये क्या है, एम्बीडेंटेट लिगेंड्स के आपके पास क्या है तो ये एग्जाम्पल है, ठीक है। <clears throat> ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करने वाले हैं सी एन साइनाइड के बारे में, ठीक है, साइनाइड के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको समझना होगा सी एन को हम लिखते इस तरीके से है, लेकिन यहाँ पे ये सी एन माइनस बनने कैसे वाला है कि ये जो हमारे पास हाइड्रोजन साइनाइड होता है उसमें से एच प्लस रिमूव हो जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर आ जाएगी यहाँ पे। तो एक्चुअली सी एन माइनस लिखा ऐसे जाता है, पर जो नेगेटिव चार्ज होता है वो इसके ऊपर होता है और यहाँ पे होते हैं लोन पे, यहाँ पे होते हैं लोन पे। तो आप यहाँ पे क्या देख सकते हो कि यहाँ पे डोनर एटम दोनों ही डोनर एटम है, दोनों ही क्या है, डोनर एटम है, ठीक है, दोनों ही क्या है, डोनर एटम है, लेकिन at a time, Only one donates, only one donates, सिर्फ एक ही डोनेट करने वाला है। मतलब कि जब मेटल के साथ, अगर मेटल के साथ सिर्फ नाइट्रोजन ने, नाइट्रोजन ने उसके पास जो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स पेयर थी वो अगर डोनेट करता, करता है और डोनेट करेगा तो इसको मैं कहने वाला हूँ साइनो, उसको मैं क्या कहूँगा, साइनो। और अगर नाइट्रोजन के पास जो, नाइट्रोजन के पास जो ये लोन पेयर थी उसको डोनेट करके इस तरीके से बॉन्ड का फॉर्मेशन अगर करता है तो इसको मैं कहने वाला हूँ आइसो साइनो। उसको मैं क्या कहने वाला हूँ, तो आइसो साइनो। एक और बार बता देता हूँ, एम्बीडेंटेट में दो दोनों एटम होते हैं, डिफरेंट टाइप के होते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे कार्बन और नाइट्रोजन डिफरेंट टाइप है, लेकिन एट ए टाइम दोनों एक साथ डोनेट नहीं कर सकते, जबकि बाइडेंटेट में हमने देखा था कि दोनों एक साथ डोनेट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे दोनों एक साथ डोनेट नहीं कर सकते, जबकि जब कार्बन ने किया होगा तब नाइट्रोजन डोनेट नहीं करेगा। मान लो कि कार्बन ने मेटल के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन किया, तब जब हम, तब इसको हम साइनो कहने वाले हैं। और अगर नाइट्रोजन ने, नाइट्रोजन ने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया तो हम इसको कहते हैं आइसोसाइनो। इसको हम क्या कहते हैं, आइसोसाइनो, आइसोसाइनो। तो यहाँ पे हमारी जो डोनेटिंग साइड होती है, ठीक है, डोनेटिंग साइड के बारे में मैंने बताया था, तो कार्बन हमारी डोनेटिंग साइड होती है और इस केस में हमारे पास डोनेटिंग साइड नाइट्रोजन होती है। डोनेटिंग साइड क्या होती है, तो नाइट्रोजन होती है। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको बाइडेंटेट और एम्बीडेंटेट के बीच में डिफरेंस पता चल गया। दोनों ही केसेस में दो डोनर एटम होते हैं, एम्बीडेंटेट में फिक्स होता है कि डिफरेंट टाइप के होंगे और एट अ टाइम एक ही डोनेट करने वाला है। ओके स्टूडेंट्स, ओके, तो अब नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं हम, मतलब कि हमारा second N two O, N two O minus, ये भी कैसे बना हुआ होता है, तो एच एन ओ टू, ठीक है, जिसको मैं कुछ इस तरीके से लिखने वाला हूँ, H N double one O, ठीक है। ये क्या होता है हमारा नाइट्रस, ये होता है हमारा नाइट्रस एसिड, जिस जो एच प्लस डोनेट करेगा, ये बॉन्ड में से जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन थे वो यहाँ पे आ गए और यहाँ पे एच प्लस रिमूव हो गया और O minus N double bond O, O यहाँ पे हो गया। यहाँ पे क्या था मैंने पहले ही बताया था, ये हमारा एम्बीडेंटेट लिगेंड, लिगेंड है। तो यहाँ पे ये क्या करेगा, एक तो ये हमारा डोनर एटम होगा और दूसरा हमारे पास ये नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, लोन पे होते हैं, तो वो भी डोनर एटम हमारा कह, कहने वाला है, वाले हैं हम डोनर एटम। तो हम ऑक्सीजन और नाइट्रोजन हमारे यहाँ पे क्या है, इस केस में डोनर एटम होता है, लेकिन एट अ टाइम सिर्फ एक ही डोनेट करने वाला है। एट अ टाइम एक ही डोनेट यहाँ पे करेगा। तो मैं क्या बता सकता हूँ कि जो मेटल के साथ जब ऑक्सीजन ने ऑक्सीजन मेटल के साथ जब ऑक्सीजन ने कुछ इस तरीके से फॉर्मेशन किया होता है तब उसको मैं बोलूँगा नाइट्राइटो, या उसको मैं ऑक्सीजन नाइट्राइटो से मैं रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। और अगर नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन किया होता है तो इसको मैं क्या कहने वाला हूँ, नाइट्रो, इसको मैं कहने वाला हूँ नाइट्रो या एन नाइट्राइटो, नाइट्राइटो, इसको मैं क्या कहने वाला हूँ, एन नाइट्राइटो। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर हो गया कि यहाँ पे अगर हमारे पास एन ओ टू माइनस होता है तो उसमें डोनर एटम होते हैं ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। यहाँ पे आप ऐसा भी बता सकते हो कि सर इसके पास ऑक्सीजन के पास भी तो लोन पेयर है, ऑक्सीजन के पास भी तो लोन पेयर है, तो सिंपल सी बात है यहाँ पे दोनों नाइट्रोजन के पास एक्स्ट्रा पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, वो तो, वो तो बहुत पहले इजी करने वाला, इजीली करने वाला है क्या, डोनेशन। तो अब कंपटीशन इन दोनों के बीच में थी और हमने क्या बताया कि एन टू ओ माइनस जो होता है वो एम्बिडेंटेड होता है। एम्बिडेंटेड में जो डोनर एटम होते हैं वो डिफरेंट टाइप के होते हैं। कैसे होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो एक बार ऑक्सीजन है तो दूसरी बार ऑक्सीजन नहीं हो सकता। तो एन ओ टू माइनस में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन हमारे डोनर एटम है। अगर ऑक्सीजन कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा तो नाइट्राइटो या ओ नाइट्राइटो, या नाइट्रोजन अगर बताता बनाएगा तो नाइट्रो या एन नाइट्राइटो या एन नाइट्राइटो। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं थर्ड हमारा केस। थर्ड केस में हम किसकी बात करने वाला है, कर, करने वाले हैं तो एस सी एन माइनस। ठीक है, तो ये कैसे बनेगा, तो एच एस सी एन कुछ इस तरीके से एच एस सी एन होगा, जिसमें ये इलेक्ट्रॉन पेयर ले लेगा और यहाँ पे एच प्लस रिमूव होगा और एस सी एन माइनस, ये यहाँ पे एस सी एन माइनस। ठीक है, इसको अगर मुझे लिखना हो तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, S minus C triple bond N. इसके पास लोन पेयर होती है, तो यहाँ पे हमारे डोनर एटम कौन हो गए, सल्फर और नाइट्रोजन हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, डोनर एटम होते हैं। सल्फर और नाइट्रोजन हमारे डोनर एटम होते हैं। और जब मेटल के साथ सल्फर ने कोऑर्डिनेट किया होता है, मतलब कि कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन अगर सल्फर ने किया होता है तो उसको मैं कहने वाला हूँ थायोसाइनो, थायोसाइनो, उसको मैं कहने वाला हूँ थायोसाइनो। और अगर सल्फर के मेटल के साथ नाइट्रोजन ने कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन किया होता है तो उसको मैं कहने वाला हूँ आइसोथायोसाइनो, उसको मैं आइसोथायोसाइनो कहने वाला हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो एम्बीडेंटेट और बाइडेंटेट के बीच में आपको ये यहाँ पे डिफरेंस आई होप अभी पता चल गया होगा। ओके स्टूडेंट्स, चलो नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कोऑर्डिनेशन एंटिटी के बारे में। किसके बारे में, तो कोऑर्डिनेशन एंटिटी के बारे में नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो जो अब हम नेक्स्ट बात करने वाले हैं वो किसके बारे में बात करने वाले हैं, तो कोऑर्डिनेशन कोऑर्डिनेशन एंटिटी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे अगर आपको पता होगा, मैंने बताया था कि कुछ इस तरीके से हमारे पास एग्जाम्पल होता है, ठीक है, C L two N H three, N H three four और ये सी एल माइनस, यहाँ पे प्लस, जिसमें हमारे पास जो ये होती है, ये जो स्क्वायर ब्रैकेट में होता है उसको हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन एंटिटी, उसको हम कोऑर्डिनेशन एंटिटी हम उसको कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेशन एंटिटी, और इसको हम कहते हैं काउंटर, काउंटर आयन कहते हैं। कोऑर्डिनेशन एंटिटी जो होती है वो नॉन आयोनाइजेबल होती है और या काउंटर आयन जो होते हैं आयोनाइजेबल होते हैं। तो अगर मुझे कोऑर्डिनेशन, अ, कोऑर्डिनेशन एंटिटी की मुझे डेफिनेशन लिखनी होती है तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि coordination entity contains, contains central, central metal atom, central atom, atom, metal bounded, bounded to fix number of ligand, fix number of ligand is called, is called coordination entity, is called coordination entity. क्या बताया स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे, कोऑर्डिनेशन एंटिटी जो है वो क्या कंटेन करती है, एक तो सेंट्रल मेटल एटम, क्या सेंट्रल मेटल एटम, और उस सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन करती है। और यहाँ पे सी एल और एन एच थ्री लिगेंड जो है वो फिक्स नंबर इसीलिए बताया कि क्योंकि यहाँ पे कोबाल्ट के लिए नंबर ऑफ मतलब कि कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है वो फिक्स होता है, इसलिए इसी वजह से मैंने यहाँ पे फिक्स नंबर ऑफ लिगेंड लिखा हुआ है। तो फिक्स नंबर ऑफ लिगेंड जो बॉन्ड का फॉर्मेशन कहते हैं उसको हम कोऑर्डिनेशन एंटिटी कहते हैं। कोऑर्डिनेशन एंटिटी को मैं स्क्वायर ब्रैकेट में रिप्रेजेंट करता हूँ, किसमें, स्क्वायर ब्रैकेट में रिप्रेजेंट करता हूँ, उसको मैं स्क्वायर ब्रैकेट में रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है। इसका एग्जाम्पल अगर मैं बता दूँ तो एन आई, उसका एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल कोऑर्डिनेशन एंटिटी के एग्जाम्पल बता दूँ तो N I C O four, N I C O four, P T C L two, N H three twice, okay students, F E C N six minus four, F E C N six minus four, and then आ जाएगा C O N H three six plus three, C O N H three plus six. तो फिर हम क्या कह सकते हैं, कोऑर्डिनेशन एंटिटी को हम स्क्वायर ब्रैकेट में रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर स्क्वायर ब्रैकेट के, अगर स्क्वायर ब्रैकेट के यहाँ पे चार्ज स्क्वायर ब्रैकेट पे चार्ज हो भी सकता है, चार्ज हो भी सकता है या नो चार्ज, किसी तरीके का कोई चार्ज देखने को नहीं मिला। चार्ज से मेरा मतलब है नेगेटिव या पॉजिटिव, नेगेटिव या पॉजिटिव ब्रैकेट के बाहर हम देख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या देखा, किसी तरीके का कोई चार्ज नहीं होता। जब किसी तरीके का कोई चार्ज नहीं होता उसको हम कहते हैं न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स, उसको हम कहते हैं न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स। आपको नहीं पता तो बता दूं, कोऑर्डिनेशन, उसको मैं अगर बता दूं कि जो Coordination Compound है, Coordination Compound जो होते हैं उसको हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी कह सकते हैं, उसको हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी हम कह सकते हैं। Coordination Compound को हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी हम यहाँ पे कह सकते हैं। तो यहाँ पे जब स्क्वायर ब्रैकेट मतलब कि कोऑर्डिनेशन एंटिटी को हम स्क्वायर ब्रैकेट में रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ पे किसी तरीके का कोई चार्ज नहीं मिलता तो उसको मैं न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स बोलूँगा। और यहाँ पे अगर मुझे नेगेटिव चार्ज मिलेगा तो उसको मैं एनायोनिक, एनायनिक कॉम्प्लेक्स बोलने वाला हूँ, उसको मैं एनायनिक कॉम्प्लेक्स बोलने वाला हूँ। और अगर मुझे यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज मिलता है स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर तो उसको मैं कैटायोनिक, कैटायनिक कॉम्प्लेक्स बोलने वाला हूँ। उसको मैं क्या बोलने वाला हूँ, कैटायनिक कॉम्प्लेक्स मैं उसको बोलने वाला हूँ। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको कोऑर्डिनेशन एंटिटी पता चल गई, स्क्वायर ब्रैकेट में रिप्रेजेंट करते हैं, आयोनाइजेबल होती है, काउंटर आयन उस स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर होते हैं, नॉन आयोनाइजेबल होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, इसी तरीके से यहाँ पे जो कोऑर्डिनेशन एंटिटी है उसी को हम कोऑर्डिनेशन स्पीयर भी कह सकते हैं, कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन स्पीयर भी हम उसको कह सकते हैं, कोऑर्डिनेशन स्पीयर कि जिसमें सेंट्रल मेटल एटम होते हैं और लिगेंड, लिगेंड ने उसके साथ क्या किया होता है, बॉन्ड का, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन किया होता है, ठीक है। और जो ये कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती है वो क्या होती है, नॉन आयोनाइजेबल होती है, नॉन आयोनाइजेबल होती है। क्या होती है, नॉन आयोनाइजेबल होती है। और जो काउंटर आयन होते हैं वो क्या होते हैं, तो आयोनाइजेबल होते हैं। काउंटर आयन जो होते हैं वो क्या होते हैं, आयोनाइजेबल होते हैं। ये आपको पता होना चाहिए। Okay students, students next, uh, students next जो हम बात करने वाले हैं वो है सेंट्रल मेटल एटम के बारे में, सेंट्रल मेटल एटम के बारे में। तो आपको पता ही है कि जो भी एटम हो या आयन्स हो उसके साथ लिगेंड्स ने जो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का फॉर्मेशन किया होता है उस एटम या आयन को हम सेंट्रल मेटल एटम कहते हैं। तो अगर मुझे उसकी डेफिनेशन लिखनी है तो मैं क्या लिखूंगा, in coordination entity, in coordination entity central metal atom, या उसको आयंस भी हम कह सकते हैं, एटम या ion, which, which atom to which, to which fixed number of ligand, ligands are bounded are bounded in a fixed in a fixed geometrical in a fixed geometrical arrangement geometrical arrangement around around it around it is called central metal atom is called central metal atom. इसको हम थोड़ा एग्जाम्पल के साथ समझेंगे कि आपके पास एग्जाम्पल है, मान लो एन आई, ठीक है, N I C L two N H, sorry N H नहीं लिखते, एच टू लिखते हैं अभी, एच टू। तो ये हमारी है कोऑर्डिनेशन एंटिटी, ये इसको मैंने ब्रैकेट में बता दिया, ये कोऑर्डिनेशन एंटिटी। एटम या आयन, एटम या आयन मतलब कि निकल, हमारे पास निकल के फॉर्म में भी हो सकते हैं या निकल प्लस के फॉर्म में भी हो सकते हैं, निकल या nickel plus, which fixed number of ligand are bounded. मैंने बताया था कि हमारे पास स्क्वायर ब्रैकेट में जो भी है वो सेकेंडरी वैलेंसी से कनेक्ट होते हैं और सेकेंडरी वैलेंसी हमें कोऑर्डिनेशन नंबर के बारे में बताती है और कोऑर्डिनेशन नंबर किसी भी सेंट्रल मेटल एटम के लिए फिक्स होता है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ लिगेंड इसके साथ जो कनेक्ट होने वाला है वो भी फिक्स्ड हो गए, bounded in a fixed geometrical arrangement. मतलब कि मैंने बताया था कि सेकेंडरी वैलेंसी जो होती है वो क्या होती है, तो वो हमें ज्योमेट्री के बारे में बता, बताती है कि यहाँ पे <clears throat> उसकी स्पेस में अरेंजमेंट जो होती है वो फिक्स होगी, ऑक्टाहेड्रल होगी, टेट्राहेड्रल होगी, स्क्वायर, अ, प्लेनर होगी, ये फिक्स होता है। तो उस एटम या आयंस को, उस एटम या आयंस को हम कहते हैं सेंट्रल मेटल एटम। आप इतना समझ लो कि लिगेंड जिस किसी भी एटम या आयन के साथ कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है उसको हम सेंट्रल मेटल एटम कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, सेंट्रल मेटल एटम कहते हैं। यहाँ पे देखने वाली चीज क्या है कि लिगेंड जो होता है वो अपने लोन पे डोनेट करता है, वो अपने लोन पे डोनेट करता है। इसका मतलब डोनेट करता है मतलब क्या होता है कि जो सेंट्रल मेटल एटम होता है वो लोन, लोन पे एक्सेप्ट करता है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन वो क्या करने वाला है, एक्सेप्ट करेगा। तो अगर वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है तो उस सेंट्रल मेटल एटम को, उस सेंट्रल मेटल एटम को मैं ले-, लेविस एसिड कह सकता हूँ। आपको पता है जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है उसको हम लेविस एसिड कहते हैं। तो लिगेंड ने अपने अगर इलेक्ट्रॉन पे डोनेट किए और सेंट्रल मेटल एटम ने अगर उसको एक्सेप्ट किए हैं तो जो हमारा सेंट्रल मेटल एटम होता है वो लुईस एसिड कह सकते हैं। मतलब कि इसके पास सेंट्रल मेटल एटम के पास सॉर्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं।
सॉर्ट ऑफ क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ देखने वाली होती है कि जो ये भी सेंट्रल मेटल एटम होते हैं वो डी ब्लॉक के एलिमेंट होती है। डी ब्लॉक के एलिमेंट जो होते हैं वो होते हैं डी ब्लॉक के एलिमेंट के जिसके पास क्या हो, वैकेंट डी ऑर्बिटल हो, वैकेंट डी ऑर्बिटल हो, जिसमें ये इलेक्ट्रॉन पेयर जो आती है, इलेक्ट्रॉन पेयर आती है, उसको वो क्या कर सके, एक्सेप्ट कर सके, उसको क्या कर सकते हैं, कर सके तो एक्सेप्ट कर सके। तो सेंट्रल मेटल एटम के बारे में आपको क्या पता चला कि लिगेंड जिस किसी भी मेटल या आयन के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है उस, उसको जिस किसी भी एटम या आयन के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है उसको हम सेंट्रल मेटल एटम कहते हैं। Central metal atom electron accept करता है लिगेंड्स के, उसकी वजह से वो लुईस एसिड भी हम कह सकते हैं। उसके पास सॉर्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, तभी लिगेंड के, अ, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन वो एक्सेप्ट करता है। उसके पास डी ब्लॉक के, उसके बाद मैंने बताया कि जो सेंट्रल मेटल एटम होते हैं वो डी ब्लॉक के एलिमेंट होने चाहिए, क्योंकि, क्योंकि उनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होती है जिसमें ये इलेक्ट्रॉन पे वो डोनेट कर सके, जिसमें वो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सके। अगर मैं इस केस में अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास निकल जो है निकल प्लस टू स्टेट में है, निकल जो है हमारा वो प्लस टू स्टे-, स्टेट में है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे ये सेंट्रल मेटल एटम के बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कशन कर दिया। नेक्स्ट जो बात करने वाले हैं coordination number, coordination number, coordination number. तो अगर इसके लिए मैं सिर्फ एक लाइन में आपको बताना चाहूँ तो आप इतना ढूंढ लो कि आपके पास जो भी लिगेंड है, जो भी लिगेंड है उसमें नंबर ऑफ डोनर एटम कितने हैं, नंबर ऑफ डोनर एटम कितने हैं। अगर आपको किसी भी Coordination Compound का कोऑर्डिनेशन नंबर आपको बताना है तो आपके पास जो भी लिगेंड है उसमें नंबर ऑफ डोनर एटम कितने हैं, आप सिर्फ इतना पता लगा दो। एग्जाम्पल के तौर पे हम ले लेते हैं P T, अ, K two P T C L six. Second में हम डिस्कशन करने वाले हैं N I N, sorry, N I N H three four C L two. Third जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो है F E C two O four thrice minus two. And fourth जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो है C O, C O E N thrice. Okay students, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारे पास लिगेंड है, लिगेंड है उसमें नंबर ऑफ दोनों एटम हमें देखना है। हमारे पास यहाँ पे लिगेंड कौन होने वाला है, ये स्क्वायर ब्रैकेट हमारी एंटिटी, कोऑर्डिनेशन एंटिटी, उसमें ये हमारा सेंट्रल मेटल एटम, ये हमारा हो गया लिगेंड। ये हमें पता है कि ये जो सी एल माइनस होता है, सी एल माइनस जो होता है वो मोनोडेंटेड लिगेंड है। वो क्या है, मोनोडेंटेड लिगेंड है, वो मोनोडेंटेड लिगेंड है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर मतलब कि मोनोडेंटेड लिगेंड है, मतलब कि सिर्फ एक ही डोनर एटम होगा। तो एक सी एल हमें एक डोनर एटम देगा, तो यहाँ पे छः सी एल है तो हमारे पास donor number of donor atom total कितने हो जाएंगे, छः। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया छः। इसी, इसी तरीके से N H three, N H three सिर्फ एक क्या डोनेट, ये भी हमारा क्या होता है, मोनोडेंटेट लिगेंड होता है, वो भी सिर्फ एक lone pair of electron donate करने वाला है, वो भी क्या करने वाला है, सिर्फ और सिर्फ एक ही lone pair of electron donate करने वाला है। टोटल नंबर ऑफ लिगेंड कितने हैं, फोर, तो हमारे पास कोऑर्डिनेशन नंबर आने वाला है फोर। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या आने वाला है, फोर, क्योंकि यहाँ पे क्या था, एन एच थ्री और सी एल माइनस लिगेंड थे और वो होते हैं मोनोडेंटेड, वो होते हैं क्या तो मोनोडेंटेड। तो यहाँ पे एन एच थ्री मोनोडेंटेड है तो उसके पास सिर्फ एक ही, वन ही डोनर एटम होगा, वन ही डोनर एटम होगा, और वो कौन सा था, नाइट्रोजन। और इस केस में सी एल खुद क्या होता है, हमारा डोनर एटम होता है। यहाँ पे क्योंकि फोर थे तो उसने फोर नंबर ऑफ डोनेट थे, टोटल नंबर ऑफ डोनेट उसके पास, डोनर एटम इसके पास फोर थे और इसके पास छः थे, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया छः। अब इस केस की बात करते हैं यहाँ पे और इस केस में अगर मैं बात करता हूँ तो कोऑर्डिनेशन नंबर जो आने वाला है छः, जबकि दोनों ही केसेस में जो लिगेंड थे, नंबर ऑफ लिगेंड्स थे वो है तीन। वो क्या थे, नंबर ऑफ लिगेंड्स जो थे वो तीन, लेकिन जो C two O four minus two है और ई एन मतलब कि ethylene, sorry ethylene, ethylene diamine, ethylene diamine, ethylene diamine, okay, ethylene diamine दोनों ही क्या होते हैं, दोनों ही हमारे बाई डेंटेड लिगेंड होते हैं, बाई डेंटेड लिगेंड्स होते हैं। और हमें पता है बाई डेंटेड लिगेंड में दो डोनर एटम होते हैं, दो डोनर एटम होते हैं, ये हमें पता है। तो अगर यहाँ पे तीन लिगेंड है तो मैं तीन इंटू टू करूँगा तो हमें क्या मिलने वाला है, सिक्स। तो यहाँ पे इस केस में हमारे पास टोटल डोनर एटम कितने हो जाने वाले हैं दोनों ही केसेस में, इसमें और इसमें दोनों ही केसेस में total number of donor atom हो जाएंगे सिक्स। और मैंने यहाँ पे ही बताया था कि कोऑर्डिनेशन नंबर जो होते हैं वो लिगेंड में कितने नंबर ऑफ डोनर एटम है इसके इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि तीन लिगेंड है और एक लिगेंड में दो डोनर एटम होते हैं तो यहाँ पे टोटल कोऑर्डिनेशन नंबर इस केस में हो जाएगा टू। इस केस में क्या हो जाने वाला है तो टू हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट जो हम बात करने वाले हैं वो है हमारा कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रन। कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रन के बारे में बात करने वाले हैं हम। ओके स्टूडेंट्स, तो इसके बारे में अगर मैं बता दूं, सिंपल सी बात है कि हमारे जो लिगेंड है उसकी स्पेशियल अरेंजमेंट को, उसकी स्पेशियल मतलब कि उसकी स्पेस में अरेंजमेंट को, spatial arrangement, sorry arrangement ऑफ लिगेंड, ठीक है। कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन का मतलब क्या होता है कि हमारे पास जो लिगेंड होते हैं उसकी स्पेस में अरेंजमेंट को ही हम कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन कहते हैं, ठीक है। मोस्ट कॉमन, मोस्ट कॉमन जो अरेंजमेंट होती है, मतलब कि मोस्ट कॉमन पॉलीहेड्रॉन जो होते हैं, मतलब कि हमारे पास क्या होते हैं वो octahedral, octahedral, square planar, square panel, trigonal pyramidal, trigonal pyramidal, उसके बाद टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल, उसके बाद क्या होता है स्क्वायर पैनल आ गया, टेट्राहेड्रल हो गया, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल होता है और स्क्वायर पिरामिडल होता है, स्क्वायर पिरामिडल होता है। ओके, तो सिंपल सी बात है, मैंने क्या बताया, कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन क्या होता है, तो लिगेंड जो होते हैं उसकी स्पेस में अरेंजमेंट को हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन। मतलब कि एक तरीके से वो क्या हो जाता है, ज्योमेट्री के बारे में कुछ ना कुछ बात करने वाला है कि जो हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती है उसको हम स्पेस में किस तरीके से अरेंज कर सकते हैं। तो ऑक्टाहेड्रल शेप में, स्क्वायर पैनल में, ट्राइगोनल में, बाई ट्राइगोनल बाई पिरामिडल में, टेट्राहेड्रल में और स्क्वायर, स्क्वायर, स्क्वायर पिरामिडल में भी हम उसको अरेंजमेंट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, हमारे पास एग्जाम्पल के तौर पे है C O N H three six, क्योंकि इसके पास सिक्स, छः लिगेंड है, उसके पास, उसके पास लिगेंड्स कितने हैं तो उसके पास छः है, उसकी वजह से वो ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट होगी। उसकी अरेंजमेंट कैसी होगी, ऑक्टाहेड्रल। दूसरा है N I C O four, N I C O four, इसके, इस केस में हमारे पास टेट्राहेड्रल, उसकी अरेंजमेंट कैसे होने वाली है, टेट्राहेड्रल केस, टेट्राहेड्रल शेप में। और P T C L four ये स्क्वायर प्लेनर है, ये क्या है, स्क्वायर प्लेनर है, ये क्या है तो square planar, square planar. Okay, तो कोऑर्डिनेशन हेड्रॉन हमें क्या बताता है, सिंपल लिगेंड्स की स्पेस में arrangement, octahedral, square panel, trigonal, bi trigonal bipyramidal, tetrahedral या स्क्वायर पिरामिडल। ये मैंने कुछ एग्जांपल बता दिए जो एग्जाम, अ, अपने एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, अ, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आपको पूछा जाए C O N H three six plus three का ज्योमेट्री, उसकी ज्योमेट्री क्या है, तो octahedral, N I C O four की टेट्राहेड्रल और P T C L four की square panel, square planar, square planar. Okay students, अगर आपको इसके शेप के बारे में नहीं पता होता, थोड़ा बहुत आपको शेप के बारे में बता दूं। टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल आपको देखना होता है तो सिंपल सेंटर में एक मेटल एटम होता है, उसके ऊपर यहाँ पे एक लिगेंड होगा, यहाँ पे एक लिगेंड होगा, यहाँ पे एक लिगेंड होगा, मतलब कि कुछ इस तरीके से, और ये पीछे की साइड कुछ एक लिगेंड होगा। ओके स्टूडेंट्स, कुछ इस तरीके से होता है और ये एक दूसरे के साथ कनेक्ट हुए होते हैं, ठीक है। ये हमें क्या बताता है, स्क्वायर पिरामिडल। ये क्या है हमारा स्क्वायर पिरामिडल, कुछ इस तरीके से टेट्राहेड्रल शेप होता है। उसके बाद स्क्वायर प्लेनर, Square planar. Square planar मतलब कि सेंटर में, सेंटर में क्या होता है हमारा सेंट्रल मेटल एटम, यहाँ पे लिगेंड, यहाँ पे भी लिगेंड और यहाँ पे भी लिगेंड और यहाँ पे भी लिगेंड। ये एक प्लेन में होते हैं। ये क्या होते हैं, एक प्लेन में होते हैं। और अगर इन, इनको मैं कनेक्ट करता हूँ तो हमें एक स्क्वायर मिलेगा, जिसकी वजह से उसको हमने क्या बता दिया, स्क्वायर प्लेनर उसको हमने बता दिया है। उसके बाद square pyramidal, square pyramidal, square pyramidal में हमारे पास इस तरीके से एक स्क्वायर होता है, कुछ इस तरीके से, ये भी लिगेंड, ये भी लिगेंड, ये भी लिगेंड और ये भी लिगेंड, और यहाँ पे एक लिगेंड होता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से ये स्क्वायर प्लेनर, और उसके बाद इस लिगेंड के साथ कुछ इस तरीके से बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। ये शेप हमारा क्या है, स्क्वायर पिरामिडल। ये क्या है हमारा स्क्वायर पिरामिडल, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल में भी हमारे पास एक प्लेन होता है, उसके ऊपर और उसके नीचे, मतलब कि इस तरीके से central metal atom. Okay students, उसके बाद यहाँ पे लिगेंड, यहाँ पे लिगेंड, यहाँ पे लिगेंड, यहाँ पे लिगेंड, और इस तरीके से आपको एक, एक शेप मिलता है, और यहाँ पे एक लिगेंड होगा और यहाँ पे एक लिगेंड होने वाला है, और इनको हमें क्या करना होता है, सबके साथ कनेक्ट करना होता है बॉन्ड, ठीक है स्टूडेंट्स। ये हमारा क्या है, ऑक्टाहेड्रल शेप, मतलब कि एक प्लेन और उसके ऊपर और उसके नीचे की बात कुछ हो रही है, उसके ऊपर और उसके नीचे एक दो लिगेंड्स होने वाले हैं। और लास्ट हमारा trigonal bipyramidal, trigonal bipyramidal, क्या है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। तो ये ट्राइगोनल है, मतलब कि कुछ एक प्लेन में हमारे पास तीन लिगेंड होने वाले हैं, एक प्लेन में कितने हो गए, तीन लिगेंड, ठीक है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। बाई पिरामिडल मतलब एक ऊपर होगा और उसके एक नीचे होगा, उसके एक नीचे होगा, और सभी के सभी एक दूसरे के साथ क्या होने वाला है, कनेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है, ये यहाँ से और यहाँ से ऊपर एक प्लेन और नीचे भी एक प्लेन आ गया है। ये ट्राइगोनल मतलब कि एक तीन है, इसीलिए इसे ट्राइगोनल, और बाई पिरामिडल की है एक ऊपर और एक नीचे है। तो ये क्या है आपके स्पेशल अरेंजमेंट। लिगेंड को हम कुछ इस तरीके से स्पेस में क्या कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से स्पेस में हम उसको क्या कर सकते हैं, तो अरेंजमेंट उसकी हम कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं oxidation number of a central metal atom. Oxidation number of a central metal atom. तो इसकी अगर मैं बात करूँ तो सिंपल से बात है, जो लिगेंड्स ने जितने भी जो हमारा सेंट्रल मेटल एटम है, ठीक है, हमारा जो मेटल एटम होता है वो लिगेंड के साथ बॉन्ड फॉर्मेशन करता है। और एक बार मैंने लिगेंड को निकाल दिया, मतलब कि लिगेंड ने जो इलेक्ट्रॉन हमें, इलेक्ट्रॉन पेयर हमें डोनेट की होती है, उस इलेक्ट्रॉन पेयर को मैंने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। और उसके बाद ये इस मेटल के ऊपर जो हमें चार्ज मिलता है, चार्ज जो भी मुझे मिलेगा उसको मैं उसकी, उस सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट बताने वाला हूँ, ठीक है। तो एग्जाम्पल के तौर पे C U C N six minus three है, हमें इसका ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे ढूंढनी है तो हमें वो तो पता ही है। हमें इतना पता होना चाहिए कि हमारे पास जो मेटल है वो कितना चार्ज कैरी करने वाला है, कब, जब हम सभी लिगेंड को क्या, लिगेंड्स को क्या करने वाले हैं, रिमूव करेंगे, उसके लोन पेयर के साथ हम जब रिमूव करने वाले हैं। तो ये मान लो एक्स है, ठीक है, ये मान लो एक्स है, उसके बाद इसके पास माइनस वन चार्ज होता है, six into minus one whole का माइनस थ्री है तो यहाँ पे हो गया माइनस थ्री, और इसको आप सॉल्व करते हो तो minus three minus six minus three x is equal to आ जाएगा थ्री। तो आपका कॉपर यहाँ पे प्लस थ्री में है, थ्री में होता है, जिसको मैं कुछ इस तरीके से रोमन में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, इस तरीके से मैं उसको रोमन में रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। ओके स्टूडेंट्स, तो oxidation number, oxidation number of central metal atom हम किसे कह, हम कैसे ढूंढ सकते हैं वो भी पता चल गया। उसकी डेफिनेशन मैंने बता दी कि oxidation number of central metal को हमें डिफाइन करना है तो मैं सिंपल से मेटल पे कितना चार्ज है उसको बता दूंगा, तो मुझे oxidation number of central metal atom पता चल जाएगा। दूसरा एक एग्जांपल ले लेता हूँ, C U C N four minus three, यहाँ पे x plus four into minus one whole का माइनस थ्री, तो x is equal to minus four minus three, x is equal to आ जाएगा यहाँ पे वन, जिसको मैं रोमन में इस तरीके से रिप्रेजेंट करूंगा, कुछ इस तरीके से इसको मैं रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। तो सिंपल आप इस मेटल पे जो चार्ज है उसको वो बता दो तो आपको ऑक्सीडेशन नंबर मिल जाएगा सेंट्रल मेटल एटम का, ठीक है। उसके बाद एक, अ, होमोलेप्टिक और हिटोलेप्टिक के बारे में थोड़ा बहुत बुक में बताया हुआ है, उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। Homoleptic and heteroleptic, homoleptic, homoleptic and heteroleptic complex, homoleptic and heteroleptic complex. आपको दो एग्जांपल बताता हूँ, उसके, उससे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे किस, किस कॉम्प्लेक्स को, मतलब कि किस Coordination Compound को हम होमोलेप्टिक Coordination Compound या हेटेरोलेप्टिक Coordination Compound बताने वाले हैं, ठीक है। C O N H three six plus three और सेकंड हमारे पास C O C L two N H three four, ठीक है। कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे ये लिख दिया है, ठीक है। यहाँ पे ये प्लस चार्ज होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ पे क्या देख सकते हैं कि ये जो Coordination Compound है उसमें जो लिगेंड है ओनली वन टाइप के लिगेंड है, only one type, only one type के लिगेंड है, और यहाँ पे हमारे पास C L and N H three, more than one type, more than one type of ligand, ठीक है। तो ऐसे कॉम्प्लेक्स, ऐसे Coordination Compound या ऐसे कॉम्प्लेक्स जिसमें हमें सिर्फ एक ही टाइप के लिगेंड मिलते हैं, उसको मैं बोलने वाला हूँ होमोलेप्टिक लिगेंड। होमोलेप्टिक लिगेंड नहीं, होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स, मतलब होलो-, होमोलेप्टिक Coordination Compound, और जिसमें हमें मोर देन वन टाइप के लिगेंड मिलते हैं उस, उस Coordination Compound को मैं हिट्रोलेप्टिक कंपाउंड कहने वाला हूँ। हिट्रोलेप्टिक कंपाउंड कॉम्प्लेक्स मतलब कि हिप्टोलेप्टिक Coordination Compound या हिप्टोलेप्टिक कोऑर्डिने-, हिप्टोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स, हिप्टोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स में कहने वाला हूँ। ओके, तो ये सारी टर्म के बारे में आपको पता होना चाहिए। आई होप आपको समझ आया होगा। Okay students, thank you for watching.